हलो गाई स्वागत आपका ब्राइट गोली यूट्यूब चैनल में और मेरा नाम है अर्वन्दा सिंग आज मैं आपको सील आंगल के प्रोजेक्ट का ओर्रविव देने वाला हूं जो की लब्रेजी मैंने में के ऊपर बेस्ड है यह पूरा पूरा ग्राफिक्स के ऊपर बेस लेते हैं तो और उसके बाद भी जानेंगे कि हम इस प्रोजेक्ट को साट आप कैसे कर सकते हैं और ताकि हम बिना किसी एरर के कोड़ ब्लॉक में इस प्रोजेक्ट को रन कर पाएं और कहां से सोर्स कोड की फाइल को डाउन्लोड सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं यहां फोल्डर ओपन कर लेता हूँ जिसमें मैंने एक्सी फाल रखे लिए एक्सी फाल को ओपन कर लेता हूँ आप दे सकते हैं प्रजेक्ट कुछ इस तरह देख रहा है पूरा ग्राफिक्स के उपर बेस्ट है बट इसमें कोई ग्राफिक्स.h की फाइल यूज नहीं की गई है मैं यहां कुछ टेस्ट आपको कर रहे दिखा देता हूं ताकि आपको पता लग जाए कि आप अप इसमें अ Suite १ार रहा है में काम कर रहा हा कि नहीं कर रहा है आप यह अचाउंट बना सकते हैं अजोना अगर आप बनाना छाते तो आपको के ट कर लेता हूं यहर ऑफ की यूज़ data ऀुजर निम डल देते हैं आपको पांसवर्ट डॉल ड़ते हैं अब आप control alert S की का प्रेयोग करके password को show and H की का प्रेयोग करके hide कर सकते हैं तो मैं फिर से password डाल देता हूं और control alert S करता हूं आप देख सेते हैं password show कर रहा है फिर hide कर देता हूं दुबारे से control alert H फिर यहां mobile number डाल देते हैं इस नंबर पर आप मुझे call भी कर सकते हैं अगर आपको कोई question पुछना हो है या आपकी query about project तो आप इस नंबर पर call कर सकते हैं मैं कोशिच करूँगा कि आपके उस question का जवाब देपाऊं तो यहां email डाल देते हैं कि email डालने बाद हम यहां backup की डाल देते हैं backup की डाल सकते हैं तो यहां backup की डालने गवाद data की मांग रहा है देटा zeileen डाल सकते हैं बैक इस ञाहिए यहाद डेकिजर को डार क्तिता रख जेए लाइब्र हो सकते हैं बट एक बैक ओप एक डेटाट व को आप एक से जादा आप नहीं प्रयुक कर सकते हैं अगर आप कोई दूसरा administrator account बना रहे हैं तो डेटा की क्यों एक चाहदिक बार नहीं फ्रयोग कर सकते हैं लाइबरी मैंने राइट गूल लाइबरी ने अकाउंट या बन चुका है आप यहां से दे सकते हैं total administrator account in library 1 दिखा रहा तो हम एक guest account भी create कर लेते हैं करेंगे क्योंकि हम इस software को permission set करेंगे ताकि guest account में हम क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं यह हम permission set कर सकते हैं तो permission भी set करके देखेंगे तो यहां युज़र नेम काप्टर में डाले हैं इसमाल से को फ़र्ट नहीं पढ़ता है अधिवर हम देख रहा है अब अकाउंट टाइप में गेस्ट अकाउंट बतारा है इसके बार हम डालेंगे फर्स्ट नेम यहां फस्ट नेम project and username डाल देते हैं इसर नेम डाल देते हैं इसे इसे कंफिर्म कर देते हैं पासवर्ड और मुबाइल निंबर डाल देते हैं कि मेल डाल देते हैं, ब्लैंक था, और हमने इंट्रों किस्क दिया, इसके वह इहनलेट बताने लगा, यहां बैकप की डाल देते हैं, हम बैकप की अगर वही डालेंगे तो यहां इरूर बताएगा, क्योंकि बैकप की हमने पहले जोज कर ली है, तो हम दूसरी backup की डाल देते हैं यहां अब account के permissions पूछ रहा है कि guest account को क्या क्या permissions देनी है क्या नहीं देनी है कि वो library में क्या कर सके और क्या ना कर सके जो जो हम allow करना चाहते हैं allow कर देंगे जैसे मैं आप भी तीन options को allow कर रहा हूं हम देखें जाके कि जो options Danny है वो काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं तो तो यहां बता रहा है account successfully created यहां भी आप दे सकते हैं total guest account in library one बता रहा है और administrator account one हो चुके हैं हमने दो account create की है अब गेस्ट एक अन्फुरेटर हम लाग इन कर लेते हैं सबसे पहले सबसे पहले हम गेस्ट लाग इन करते हैं ताकि हम देख पाएं कि वाके में वह permissions काम कर रही है नहीं काम कर रही है तो सबसे पहले हम book management में जाते हैं यहां सब अभी कोई book add नहीं कि student add नहीं किया तो इसलिए सब यहां जीरो बता रहा है तो हम सबसे पहले book में जाते हैं add new book book add कर सकते हैं बड़ हमें सबसे पहले category add करनी होगा अगर book add करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम category options जैनी था तो category को add करके देखते हैं होती है यह यहां category के लिए you need permission to perform this action you require permission for administrator to perform this action यह अब आपको इसको allow करना होगा तभी यह इस option को use कर सकता है जो जो option आपने Danny कर दी है वो option without permissions के वो use नहीं कर सकता है guest account लेकिन administrator account सभी options को use कर सकता उसे कोई permission की ज़रूरत नहीं है अब यहां आप दे सकते हैं type में guest भी दिखा रहा है तो हम transaction में issue book भी करके देख लेते हैं तो यह भी option नहीं काम कर रहा है क्योंकि इस पर हमने allowed नहीं किया था search का option उसमें नहीं है क्योंकि search बने आप नहीं किया उसमें search कोई भी कर सकता है administrator हो चाहिए guest लेकिन कोई correction करना हो data में यहां कोई add करना हो कोई नया data तो add नहीं कर सकता है यहां कुछ भी option नहीं काम कर रहा है क्योंकि हमने allowed नहीं किया रहा हम logout कर देते हैं और सबस्क्राइब यहां दुबारा अजनी स्टेटर से लॉग इन करके देख लेते हैं कि यहां दे सकते हैं अब यहां बुक को इशू करकर देखेंगे अगर शू का उप्शन काम कर रहा है यहां देख सकते हैं सारे फंक्शन से वर्क कर रहे हैं कि सर्च बुक सारे का फंक्शन वर्क कर रहे हैं काटेगरी में अड्निव काटेगरी यह काम कर रहा है है यहां अड्मिस्टर अकाउंट को कोई भी परमेशन की जूरूर्त नहीं होती कि वह गया सबस्क्राइब कर लेता हूं और कुछ डेटा एक्सपोर्ट करके बता देत हूं कि इसमें डेटा यह किस फाइल में एक्सपोर्ट करता है तो अड्निव कटागरी एंड कटागरी नेम व्यों कि पूछ रहा कि आप एक और नहीं कटागरी और करना चाहते हैं तो नो नो के क्लिक कर देते हैं एंड शर्च आप यहां सर्च करके दे सकते हैं तो आप कटेगरी आइड हो चुकी तो यहां दिखा भी रहा टूटल नंबर आप बुक कटेगरी से लाइब्रेरी वन है यहां बुक आइड करके देख लेते हैं बुक का नाम है सी, सी लैंगविज दैनिस रोड़ी छी कोड डाल दें उसका कटेगरी डाल दें यहां के ने हम दोने अप्चेट कर लेंगा तो हम करेंड दे रहा हैं यह प्रोग्रम में उसका कटेगरी का नेम आ चुका है है आप डिल देते हैं कि बुक आइड आप वो बोलने नहीं है आप डाल सकते जो पहले से यूज ब्लस किखिया है डाल देते हैं फ्लिक यदि कर दो ब्लाइब कॉनिंट कर देते हैं अब यहां दे सकते हैं भी ऐक बता रहा है कि यह नहीं एक बोड लाइबले में आचुकि- है vivid sprite कर दिए हम the study कर लोग सकते हैं जो आए भी कैल से सारा रिकाड हा रहा है यहां हम दॉक का सभी जितनी भी Pittsburgh में हैं इन का देटा ऑक कर सकते हैं एक इके सीट में तो आगके मतدمット से एक्सपोर्ड कर सकते हैं वो कैसे कर रहा हैं उसके लिए फॉंसे फंक्श न्सी क्या method यूज किया गया है वह आप जब source code लेंगे तो आप उसमें से सब दे सकते हैं उसमें आप सब दे सकते हैं कैसे क्या functions यूज हो यह यहां book transaction सबसक्राइब सबस्वाब आई देते हैं एक student ID क्लास फाइफे रोल नमबर पालिट्स यहां अपने अपडेट ले लिए अधरवाइस हमें यहां डेट डान ले पड़ती पूछा है आपको और क्या और स्टुनेंट एड़ करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम यहां ट्रांजेक्शन बुक ट्रांजेक्शन करके देख लेते हैं जल्दी जल्दी क्योंकि हमारा वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा काफी मैं वैसे मैंने काफी टेस्ट करके दिखा द सारी दो कर दी है चाहिए तो इसे आप अकर प्रोजेक्ट के रूप में सब्मेट करना चाहते हैं वह भी सब्मेट कर सकते हैं यह इस्टुडेंट बुक को सब्मेट करना चाहता है हो लूट मौल ड़क नहीं एड इश्टु करना चाहते हैं हम देश सकते हैं इस्टू फिपर दिखा रहा तो यहां सब्मेट करते हैं तो अपने आप कल्कुलेट करलता है कि जब आप सम्मेट किया है जब आप उस दिन और जब आप सम्मेट करने आले हैं उसके बीच डिफ जो आपने बुक में रेंट रेट डाला हुआ है उससे कल्कुलेट करके बिल इन्वाइस बना देता है यहां मैं बुक का रिकार्ड दिखा देता हूं उसके वहले आपको अब दे सकते हैं रेंट रेट 45 आ रहा है और एक साचार 25 आ रहा है तो हम अब बुक को इस्यो कर लेते हैं अब वक को इस विए इन्वाइस नमब को जमएट अब ने बुक कर लेते हैं इस को इसका है बुक कि पाल है दो इक सब्वेक्स नमेल ब unwest Is दो जाल देते हैं आप दे सकते हैं hextra-char 45 ऑन 25 charger 25 में रेंटरेट ल्दध का रेंट reut and one day का एक्स्ट्रा चार जोड चुका है that total amount 60,000 भी आ चुक Já Composank अथी हैं यह इनवाइस बनके आचुकी है यह से ओक अगर आप इसे एक्सपोर्ट करना चाहे तो एक्सपोर्ट भी हो जाएगी तो मैं अब आपको इन्वाइस दुपार दिखा देता हूँ सब्सक्राइब करें इसके बाद हम जानेगे कि कैसे हम इस प्रोजिटा को सेटाब कर सकते हैं तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं यहां विए चुकी है ट्रह सबसे पहले मैं यहां export कर देता है आउ और यहां कोई नहीं यह था करेंको को देता है is यह इंटर माद देते हैं यह बाके बन गई है तो यह आगा इन्वाइस बन चुकी है आप दे सकते हैं सारी column wise पुरा बिल export हो चुका है अगर एक से ज़्यादा बिल होते तो वो भी औन कॉलम भाइस सारे export हो जाते एक से ज्यादा बिल होते तो भी column wise यहाँ एक्सपोर्ट हो जाते इसी तरह आप बाकी सारे data को भी export कर सकते हैं जैसे book student की record से उनको भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं सबी स्विस्ट mother two gel कि लॉग उव officers देख लेते हैं लिए सभी है याम कि ईलिए ड KIR्रॉर तो सकते हैं या लेट कोर्फ सकते हैं यहां से समय ऑफ वी नहीं डेटक्ट करेगा आपको और फिलकरने पड़ेगी तो यां सेटिंस यहां इसकीだけ लग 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 अपकर अललग करने नहींव कि लगपां एक पोसुक्त ताना इस संची कंतर जाएं और क्यों के यूह दॉपित मैं तो पुसक्त रोग सेंवारे कंपर जो करता हूआ है कर रहा दे लिए तो करने चाहिए बैग यहां डेटा की डाली तो जब भी आप नय डेटा की डालेंगे तो वह अलगअ अकाउंट के लिए अलगअ फोल्ड को मैनेज करता है के उयू선 क juicy 파ॉल यूज़िश है यहां यह आप इस कि फाइल है इस पर कि आइकन लगा तो मैं यूस बता देता हूं कि कैसे setup करें इस project का ताकि बिना किसी error की यह run हो जाए तो सबसे पहले जब आप इस project को download करेंगे तो आपको ऐसी एक zip file मिल जाएगी इसको extract कर देना है extract to library system with graphics extract करने के बाद आपको एक folder में extract कर देंगे extract करने के बाद जब open करेंगे तो इसमें आपको एक contact us text file मिलेगी जिस करेंगे क्योंकि सी रेंग में जो है ICO file ही support करता तो जब आइकन हमको set करना होगा उसके लिए हम ICO file ही use कर सकते हैं PNC या JPG बगारा नहीं उसमें support करता है तो यह ICO file मिल जाएगी आपको और यह आपको एक .c extension की file मिल जाएगी और एक library.exe file मिल जाएगी जो पहले से compiled file है तो सबसे पहले मैं setup करके दिखा दिखा देता हूँ सबसे पहले करना आपको क्या होगा कि यह कि यह file delete कर देता हूँ कि अभी यह software से बन गई है अभी हम software को run करते हैं तो यह यह इस custom.h को copy करना है यहां से copy करने के बाद आपको computer open करना है और c drive में चले जाना फिर program file में चले जाना है फिर code block में code block को open करने के बाद min gw में चले जाना फिर include folder में चले जाना इनक बाद आप देखें कि बहुत सारी header files यहां पढ़ी होई है इसी folder में आपको यह custom.h वाली header file paste कर देनी तो मैं paste कर देता हूँ फिलहाल मैंने यहां पहले से paste करके रखी यह फाइल तो यहां पेस्ट नहीं हो सकती दुबारा मैं इसे cancel कर सकता हूँ लेकिन आपके computer में ऐसा नहीं होगा आपके computer में आराम से paste हो जाए क्योंकि पहले से वह file माज़ूत नहीं होगी इस file में मैंने बहुत useful function बना के रखें आप किसी दूसरे प्रोग्राम में भी यूज करना चाहते हैं तो यूज कर सकते हैं जैसे set color, text का color change कर सकते हैं वगार बहुत सारे functions हैं जो मैंने इस library बाले project में यूज में लिए हैं तो जब आप यह header file उस folder में डाल दें उसके बाद आपको यह .c extension वाली file किसी भी text editor में उपन करने के बाद यहां से सारा text यहां code copy कर लेना है copy करने के बाद यहां मैं code block open कर लेता हूँ code block में एक नय project create कर देते हैं आपको यहां console application चूज करना है क्योंकि अगर यह console based application है अगर आपको दूसरा चूज करेंगे option तो यह project run नहीं होगा यहां c language को चूज कर लेते हैं next यहां default drive e selected है यहां programs आप चाहें यहां browse करके कुई दूसरी drive भी select कर लेते हैं फिलाल मैं desktop select कर देता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ पाएं यहां project का title ले देता हूँ write goal and next कर देते हैं and finish कर देते हैं finish करने के बाद यहां आपको left यहां right side में एक management का option दिखाए देगा management का उसी के नीचे आपको bright goal आप जो जिस नाम से आपने project बनाया होगा हिलाल मैंने bright goal के नाम से बनाया तो इसी नाम से आपको यह एक अपज़ेट दिखाए देता है इसमें source code folder को open करने बाद main को open कर लेता है इसमें से जितना भी text लिखा इसको remove कर देता है और यहां जो copy किया था उसको paste कर देता है जब आप इसको paste कर देंगे इसके बाद जब आप इसको run करेंगे अगर आपने header file वहां उस folder में डाली होगी तो successfully run हो जाएगा कोई भी error नहीं आएगी तहां मैंने यह paste कर दिया पेस्ट करने बाद हम इसको run करके देखते हैं थोड़ा time लेगा क्यूंकि बहुत बढ़ा project है और नई file बनाई है और शुरू से सारा compile हो रहा है इसलिए थोड़ा time लेगा यह successfully compile हो जुगा कोई भी error नहीं आई है तो मैं इस project को बंद कर देता हूं और code block को minimize कर देता हूं अब यहां आप देखेंगे कि desktop मैंने destination में set किया था तो यहां write goal एक project folder आ चुका है इस project में आपको यह bin folder के अंदर debug folder के अंदर एक इस फाइल मिलेगी बट अभी नहीं मिलेगी दुबारा हम इस file को compile कर देते हैं अब उस folder में वह file आ चुकी होगी तो हम फिसमें मेर्ज करते हैं बिन folder में चक करते हैं तो यहां एक सी file आ चुकी है जो executable file है जिससे आप सीधे run कर सकते हैं यह काफी fast run हो रही है अब इस file पर अभी आइकन नहीं आ रहा है तो सबसे पहले मैं बता देता हूं कि आप आइकन अगर सैट करना चाहते हैं तो कैसे सैट करेंगे जो icon की file मैंने दी है आपको इस folder के अंदर तो यह folder open कर लेना यहां ICO वाले file copy कर लेनी है इसको copy करने के बाद जो project का folder है उसमें जाके paste कर देनी है paste करने के बाद इसको भी मैंस कर देता हूं और code block open कर लेते है code block open करने के बाद यहां आपको new text file लेनी है यहां से आप ले सकते हैं new text file इसको dot rc extension से save कर देना है तो मैं icon dot rc extension से save कर देता हूं अगर आप rc extension से save नहीं करेंगे तो वह icon वहां built नहीं होगा एक सी file के साथ तो हैं save कर देते हैं dot rc extension देकर डिबग एंड रिलीस को ऐसे रहने देना सब आपके कर देना है फिर यहां text file create हो जाए इसमें लिखना है main यहां कभी लगती होगी main फिर icon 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 के बाद double inverted comma में उस file का नाम लिख देना है जो file वहां आपने पेस्ट की थी यहां ब्राइट को फोल्ड कर दे रहे हैं आपने icu.icon की file paste की थी यही नाम आपको यहां से लिख देना मैं यहीं से copy कर देता हूँ और यहां paste का देता हूँ जब आप इतना code लिखके इसको compile करेंगे तो यह इसके साथ built हो जाएगा यह open होगे file अब जाके देखते हैं इस xc file के साथ वह icon built हुआ कि नहीं तो फोल्ड को दुबारा open किया आप दे सकते हैं dot icon.rc यहां भी आ चुकी एक file bin को open करते हैं debug यहां आप दे सकते हैं एक पहले की file है जो normal थी तो इसको deliver करते हैं यहां second वाली file में दे सकते हैं यहां icon built हो चुका है साथ में icon भी आ रहा है अब इस file को जहां मैं जिमूव करें यह icon साथ में रहेगा हटेगा नहीं इस तरह आप icon को भी set कर सकते हैं अब बात आती है इस project को आप कहां से download करेंगे है तो सबसे कहले मैं बता देता हूं कि आपको सबसे पहले इस project ने लिंक द Šश आपको मिल जाए का यह प्रज़क्ट आपको मिल जाएगा फिलहाल यह project 199 रूपीज का है उसको पे करने के बाद आप इस project को dazu को यह ऐक Сब्लूब कर सकते हैं फिलाल अभी तो paid ही project है इस store पे available हैं लेकिन free project भी डालने वाला हूं बट paid project इसलिए डालता हूं क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा महिनल लगती है और अगर आप इसको run करेंगे तो कोई भी error आपको नहीं मिल गए successfully run हो जाएंगे इसलिए थोड़े बहुत ज्यादा महिनल ल भी डालने वाला हूं बट उसमें कुछ errors रहेंगी वह आप download करने के बात find out कर सकते हैं अगर आप फ्री के project डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां back जाके अगर आप कोई दूसरा project लेना चाहते तो यहां बहुत सारे projects दिये हुए हैं यहां से आप कोई दूसरा project भी choose कर सकत हैं तो आप यहां से download कर सकते हैं by now पे click करके आपको यहां payment कर देनी है यह एकदम secure payment gateway है इस्टो मोजोगा तो आप यहां से payment करने के बाद download कर सकते हैं download करने बाद आपको ऐसी एक zip file मिल जाएगी जिसमें सारा material मिल जाएगा तो ऐसा है कि आपको यह video पसंद आई होगी कुम मिल जाए